नमस्कार दोस्तों आईए आज हम सभी जानते हैं वह सास संकेत क्या हैं जिन से पता चलता है कि हम पर हमारे पित्रों की क्रपा है या नहीं सास्टरों के अनुसार पित्रों के लिए किया गया शाद आपके परवार के उन रत्रकों को तरप्त करता है जो पित्र लोग की याकरा पर है इस तरह अपने पित्रों को शाद के माध्यम से दी गई बस्तूई पहुंचती है और बे शात करने वाले को आशिरवाद देते हैं अधिकतर लोग शात पक्च में नए काम करने से बसते हैं लेकिन जिन लोगों पर पित्रों की क्रपा होती है उन्हें नए काम करने से लाव होता है आईए जानते हैं उन संकेतों के बारे में जो बताते हैं कि आप पर आपे प नबर दो यदि आपके घर में किसी मृत्य व्यक्ति को याद करते ही आपके कामों में आरही रुकावटें दूर हो जाती हैं तो आप पर आपके पित्रों की विशेश करपार तीन यदि आपको सपने में पित्र यानी पूर्वच खुश और आशिवा देते हुए अकसर नजर आते हैं तो आपके पित्र आप से प्रसन्न है नमबर चार जब भी आपको इनया काम शुरू करें और आपको अपने बरिष्ट लोगों का लगाता सयोग मिले तो समझ लें कि आप पर पित्रों का आशिरवाद है नमबर पांच सपने में साप को अपनी सुरक्षा सयोग करते देखना भी पित्रों का आशिरवाद होने का संकेत होता है नमबर चै अमाबस्या या उस तिथी के आसपास जब लोगों को अक्सर नुपसान होता है तब आपको विशेश लाव होना या बाहन सुख मिलना पित्रों की करपा का इशारा है नमबर साथ जिन लोगों के अपने माता पिता से समंद मजूर होते हैं और घर में कभी किसी की आकसमेक मेत्व ना हुई होता है तो ऐसे परिवार उपर पित्रों की विशेश करपा होती है यह सारे संकेत हमें बताते हैं कि हमारे पित्र हमसे खुश है या नहीं जब हमसे हमारे पित्र खुश होते हैं उनकी क्रपा आशिरवाद हम पर होता है तो भगवान भी हम पर खुश होते हैं और भगवान और पित्रों के क्रपा आशिरवाद से हमें धन्वैबव युक, सुक्र, सम्रिध्धी और यश्की प्राप्ति होती है और हमारा परिवार खुश रहता है पर हमें पितर पक्षवे ही है बात भी ध्यान रखनी होगी कि हमें अपने पितरों को खुश करने के लिए घर में कलहे नहीं करनी चाहिए हम इसा सुखत सांती पूर्ण और खुश बातबरन बनाए रखना चाहिए उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी हमारी और भी वीडियो के लिए हमारे चैनल किया स्चिरी रादे किसना सिंगार को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारे वीडियो के न्यू अपडेट्स चल्दी मिल जाएं और प्लीज हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि यह नौलेज और लोगों तक भी जाए उससे वहभी अपने लिए कुछ अच्छा कर सकें और औरों को भी अच्छी बातें बता सकें आप को किसी भी टॉपिक पर और भी हमसे वीडियो उन्माना चाहते हैं तो हमें बता सकते हैं कि आपको किस क्या वीडियो चाहिए हम वह वीडियो आपके लिए जरूर बनाएंगे आप हमें कमेंट्स के दौरा बताएं हमारी वीडियो आपको कैसी लगी ठैंक्स पर वाचिंग राधे राधे